Hello viewers, welcome back to my channel that is Concept Clear Centre where all concepts are crystal clear. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे the individual and society book का chapter number first the caste laws, जिसे लिखा है Jotirao Phule ने। ये एक ऐसे है। इस ऐसे में फुले जी कहते हैं कि वर्ण सिस्टम यानी वर्ण व्यवस्था और वेदास ये सब बेकार हैं और ये समाज का विकास करने में कहीं ना कहीं बाधा पैदा करते हैं। उनके हिसाब से वर्ण व्यवस्था ब्राह्मणों के द्वारा बनाई गई एक ऐसी व्यवस्था है जो ब्राह्मण को सर्वश्रेष्ठ मानती है और ब्राह्मण्स ने शूद्रों का शोषण किया। उस समय में उन्होंने खुलकर ब्राह्मणवाद का विरोध किया और बताया शूद्रों का किस प्रकार शोषण किया जा रहा है, किस प्रकार शूद्रों को ब्राह्मणों के अधीन किया जा रहा है। Jotirao Phule जो थे वे भीमराव अंबेडकर के गुरु थे। अंबेडकर जी ने इन्हें फॉलो किया, इनके दृष्टिकोण से बहुत प्रभावित थे और फुले जी के द्वारा किए गए कामों को अंबेडकर जी ने आगे बढ़ाया। Jotirao Phule पहले ऐसे आदमी थे जिन्होंने कास्ट सिस्टम पर अपनी आवाज़ उठाई। इन्होंने बताया किस प्रकार समाज में जाति प्रथा के द्वारा निम्न जातियों के साथ भेदभाव किया जा रहा है, समाज में उन्हें अपमानित किया जा रहा है, समाज में उन्हें कभी सम्मान नहीं मिला। तो ये सभी चीज़ें फुले जी ने इस ऐसे में बताई हैं। ये ऐसे जो है तीन पार्ट्स में डिवाइड है। इस ऐसे की समरी स्टार्ट करने से पहले फीस सबमिट कर दें, जो कि ये वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। So without wasting any time let's start. First part, पहले पार्ट में बताया है ब्राह्मणों का उदय कहाँ से हुआ और उनका इतिहास क्या रहा है। इस पार्ट में कहते हैं ब्राह्मण्स जो थे वे आर्यंस के वंशज थे, यानी आर्यंस ने भारत पर हमला किया और भारत के मूल निवासियों को तीतर बितर कर दिया। उसके बाद आर्यंस खुद भारत के मूल निवासी बन गए। आर्यंस जो थे अफगानिस्तान के रास्ते से आए और भारत पर हमला किया। फुले जी का मानना था कि ब्राह्मण्स बहुत घमंडी होते हैं, वे गरीबों से दूरी बनाए रखते हैं और निम्न जातियों का शोषण करते हैं। जो ब्राह्मण्स थे वे निम्न जातियों के लिए अलग-अलग तरह के शब्दों का यूज़ करते थे, जैसे चंडाल, शूद्र, महावार आदिवासियों के लिए इन शब्दों का यूज़ करते थे ब्राह्मण्स। फुले जी का मानना था ब्राह्मणों का शूद्रों के लिए अन्यायपूर्ण व्यवहार रहा है और हमेशा शूद्रों का अपमान किया और शूद्रों को हमेशा झूठ में फंसाए रखा और उन्हें हमेशा ये एहसास दिलाया कि शूद्र का जो जन्म हुआ है वे कहीं ना कहीं पिछले जन्म में गलत कर्मों की वजह से हुआ है और शूद्र कम्युनिटी के जो लोग हैं वे सिर्फ साफ सफाई करेंगे और ब्राह्मणों की यहाँ एक तरीके से नौकरों की तरह रहेंगे। पार्ट टू, दूसरे पार्ट में बताते हैं कि ब्राह्मणों ने किस प्रकार से अपनी अकाल्पनिक शक्ति का किस प्रकार से यूज़ किया और उन्हें समाज में इतने विशेष अधिकार प्राप्त थे जिनके द्वारा वे शूद्र समाज का शोषण करते थे।
फुले कहते हैं किस प्रकार से ब्राह्मणों ने खुद को स्पेशल राइट्स दे रखे थे और वह अपनी विजय के लिए कुछ भी कर सकते थे। स्पेशल राइट्स से यहाँ मतलब है कि उन्होंने बताया ब्राह्मण ने अपने आप को उस समय के समाज में सर्वश्रेष्ठ रखा। ब्राह्मणों ने कहा कि वे देवों के समान हैं, उनके चरण पूजनीय हैं और कोई भी कार्य ब्राह्मण अपनी इच्छा से कर सकते हैं। उनके लिए समाज में कोई दंड का प्रावधान नहीं है। ब्राह्मण किसी भी प्रकार का कर नहीं चुकाएंगे और ब्राह्मण दलित के साथ अपनी मन मर्जी वाला व्यवहार करते थे। तो ऐसे के सेकंड पार्ट में ये सब चीज़ें बताई हैं। पार्ट थ्री, थर्ड पार्ट में बताया है कि ब्राह्मणिज्म का जो वर्चस्व है वह अपनी चरम सीमा पर रहा और उस समय की जो सरकार थी वह भी शूद्रों को उनका अधिकार देने में नाकाम रही। इस पार्ट में उन्होंने ये भी बताया है ब्राह्मणिज्म का जो वर्चस्व था वह अपने ज़ोरों पर रहा, यानी उस समय ब्राह्मणवाद का एक तरीके से वर्चस्व था। जितनी भी जातियां हुआ करती थीं जिनमें वैश्य, शूद्र, क्षत्रिय ये सब शामिल थे, उन सभी से ऊपर ब्राह्मण्स थे। उस समय ब्राह्मण्स को राजा से भी ऊपर माना जाता था। ब्राह्मण्स का समाज पर इतना अधिकार था कि वे अपनी मन मर्जी का व्यवहार करते थे और शूद्रों के साथ तो जानवरों से भी बदतर व्यवहार करते थे। जो आदिवासी लोग थे उनके साथ कहीं ना कहीं अन्यायपूर्ण व्यवहार रहा, उन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली। यदि उन्हें समान अवसर मिले होते तो शायद समाज के अंदर उनका विकास हो सकता था और समाज में उन्हें सम्मान मिल सकता था। फुले ने यह भी बताया कि उस समय की जो सरकार थी उन्होंने भी ब्राह्मणवाद को कमज़ोर नहीं किया बल्कि उसे बढ़ावा दिया। शूद्रों के विकास में कोई महत्वपूर्ण योगदान उन्होंने नहीं दिया। ये सभी 18 से 19वीं सदी के बीच की बातें हैं। उस समय अंग्रेज़ों का शासन हुआ करता था भारत में, तो अंग्रेज़ों ने भी कहीं ना कहीं इसका फ़ायदा उठाया और शूद्रों के विकास के लिए कोई कार्य नहीं किया। इस पार्ट में ये भी बताया है कि किस प्रकार शूद्र अपना समाज में विकास कर सकते हैं और समाज में सम्मान पा सकते हैं। फुले जी कहते हैं कि जो एजुकेशन है, एजुकेशन के द्वारा ही समाज में विकास संभव है और शिक्षा के द्वारा ही शूद्र अपना विकास कर सकते हैं। अंत में फुले ने कहा है प्रत्येक व्यक्ति चाहे वे किसी भी जाति या धर्म से हो, उसे एजुकेशन लेनी होगी, उसे पढ़ना होगा, शिक्षा प्राप्त करनी होगी, तभी वे सामाजिक बुराइयों से बाहर आ सकेंगे। तो इस ऐसे की समरी यहीं पर फिनिश होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कोई क्वेश्चन है तो कमेंट करिएगा। इस बुक में जितने भी चैप्टर्स हैं मैं उन सब की समरी अपलोड करूंगा। अगर आप किसी चैप्टर की समरी चाहते हैं तो आप मुझे उस चैप्टर का नाम कमेंट में बता सकते हैं, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.